सब तो पहला आज सबनों सक्षी अकाल मैं रंजी सिंग मशीनिक्स अंस्टाक्टर सरकारी आईटियाई लुद्याना दा हां मैं अज मशीनिक्स ट्रेड दे पहले साल दे छे आजमें हफते दे तीजे प्रैक्टिकल बारे दसन जा रहे हां इहे प्रैक्टिकल इंटर्नल टेपर बोरिंग है इंटर्नल टेपर बोरिंग करन वास्ते भी सानू सिलेंडिकल ग्राइंडिंग मशीन दी वर्तो किती जान दी है पाव सानू स्लेंडिकल ग्रैंडिंग मशीन दी लोड है स्लेंडिकल ग्रैंडिंग मशीन नो चलाऊन तों पहला कामपनी द्वारा दितियां हदायतानों चंगी तरह समझ लेना अत जरूरी है ता जो किसी तरह दी दुरगटना नाकटे अते असानी नाल जो समय से रत्यार किती जास की उसे तरह ही सानू मशीन दे पार्ट बारे पी पूरी जानकरी होनी चाहिदी है जिमे की हेड़ स्टोक, वील हेड़, चक, कंट्रोल वील आदी काम शुरू करन तो पहला सारा जरूरी समान एकठा कर लेना चाहिदा है एंटर्नल टेपर बोरिंग ग्राइंडिंग करन तो पहला दिते गए टेपर एंगल दे मताबक वर्क हेड नो एंगल ते सेट करो जोव नो बड़ी शुद्धा दे नाल चाक विच बननो इस काम लई डाइल इंडिकेटर दी वर्तो करो जोव दे इंटर्नल डायमेटर दा नाब लो ठीक ग्राइंडिंग वील दी चोन करो ग्राइंडिंग वील दे डायमेटर सुराख दे डायमेटर दे दो बड़ा तिन पाग ना लो कदे वड़ा नहीं होना चाहिएदा मशीन दे ट्रिप दी सेटिंग कम दी लबाई मताब करो मशीन नू कंट्रोल पैनल तचलाओ ग्राइंडिंग वील नू स्राख विच लजाके कलीन अप कट लाओ मशीन नू बंद करके स्राख नू टेपर ले चेक करो लोड हुए था टेबल दी सेटिंग करो जूरत मताबक ग्राइंडिंग वील कटिंग लाइट ड्रेस करो अते जोब त्यार करो जोब त्यार करदे समें ग्राइंडिंग वील नू बार बार अंदर बाहर करो जोब नू तियार कर दे समें मशीन बंद करके ही बार बार साइच चेक करो अते जोब नू दिती गई एकुरिसी मतावक तियार करो ता जो साड़ी जोब खराब ना हो सके इंटर्नल टेपर बोरिंग황 आटोमेटी स्वेड चलग मशीन नादे वित्यार किती जा सकती है आटोमेटी कमेटी मशीन टे कम कर दाव जो जल्दी तियार किती जा सकती है जिस नाल समस्दी वर्तों अते मैंड बोर्दी बचत खुंदी है ता नवाट